नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ऋतिक बोथरा और आप देख रहे हैं हमारा अपना चैनल Garima Bothara। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं विश्वविद्यालय परीक्षाओं के बारे में जो बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है उस बारे में पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले यदि आपने अभी तक हमारे अपने चैनल Garima Bothara को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन बटन को दबा दीजिए जिससे सभी प्रकार के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आपके पास पहुंचे सही व सटीक न्यूज़। ये आप देख सकते हैं 30 जून तक परीक्षाएं कराकर रिजल्ट जारी करना चुनौती। ये आप देख सकते हैं दोस्तों, आपको पता ही है जो उत्तर प्रदेश शासन है उन्होंने मुख्य परीक्षाएं कराने के निर्देश दिए हैं कि आपको मई तक है वो परीक्षाएं समाप्त कर देनी है और 30 जून से पहले पहले है वो रिजल्ट जारी करना है। तो दोस्तों ये बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो चुका है। रुहेलखंड विश्वविद्यालय हो या उत्तर प्रदेश के कोई और विश्वविद्यालय, सभी के लिए दोस्तों ये एक बड़ी समस्या हो गई है क्योंकि अभी तक पाठ्यक्रम भी पूरे नहीं हो पाए हैं। ये देख सकते हैं आप, शासन ने एक दिन पहले विश्वविद्यालय में सत्र 2020-21 की प्रयोगात्मक परीक्षाओं को आयोजित करने का प्रस्तावित शेड्यूल जारी किया है। प्रस्तावित शेड्यूल में परीक्षाएं कराना रुहेलखंड विश्वविद्यालय के लिए बड़ी चुनौती होगा। साथ ही छात्रों का पाठ्यक्रम भी पूरा नहीं हो सकेगा। विश्वविद्यालय की मुख्य परीक्षाएं करीब 45 दिन में दोस्तों पूरी हो पाती है, तो यदि 1 मई से भी परीक्षाएं हैं वो प्रारंभ कर दी जाती है तो कम से कम दोस्तों 15 जून तक है वो परीक्षाएं चलेगी और उसके बाद 15 दिनों में रिजल्ट जारी करना है वो विश्वविद्यालय के लिए बहुत ही ज़्यादा है दोस्तों वो मुश्किल हो जाएगा। कारण ये पहले दोस्तों कोरोना के कारण हुआ, फिर दोस्तों कई महीने कॉलेज बंद रहे, फिर पचास फीसदी उपस्थिति के साथ में है कॉलेजों को खोला गया, उसमें भी दोस्तों बीच में है वापस अलग अलग पाठ्यक्रमों की जो परीक्षाएं हैं वह शुरू हो गई। अभी उनतीस जनवरी को ही दोस्तों कई परीक्षाएं हैं वो समाप्त हुई है और आगे फरवरी में दोस्तों विषम सेमेस्टर के जो छात्र हैं उनकी भी लिखित परीक्षाएं होनी है और उसके बाद में अप्रैल महीने में सेमेस्टर और वार्षिक परीक्षाओं की प्रयोगात्मक परीक्षा यानी दोस्तों जो प्रैक्टिकल एग्जाम है वो भी अप्रैल में करवाने हैं। और उसके बाद में शासन का निर्देश है कि मई माह में लिखित व वार्षिक सम सेमेस्टर की परीक्षाएं आयोजित करी जाए। ऐसे में यदि विश्वविद्यालय एक महीना में परीक्षाएं आयोजित नहीं करा पाया तो उसे जून महीने तक परीक्षाओं का शेड्यूल जारी करना होगा। यदि 15 जून तक परीक्षाएं आयोजित हुई तो 15 दिनों में परिणाम जारी करना भी आसान नहीं होगा। यदि नई शिक्षा नीति के तहत परीक्षा सुधार के तहत लागू किए गए प्रस्ताव के तहत परीक्षाएं कराई गई तो फिर छात्रों को भी दिक्कत होगी क्योंकि उनका पाठ्यक्रम पूरा नहीं हुआ होगा, इससे उसके परिणाम पर भी असर पड़ सकता है। यानी दोस्तों अभी तक जो सिलेबस है वो भी वहाँ का पूरा नहीं हो पाया। उत्तर प्रदेश में किसी भी यूनिवर्सिटी ने लगभग अभी सिलेबस पूरा नहीं कराया है और अप्रैल अंत तक है वो सिलेबस पूरा होना भी इम्पॉसिबल सा लग रहा है। कारण दोस्तों इसके बीच में जो प्रैक्टिकल एग्जाम है वो भी होने हैं, तो या तो कुछ कम से कम दोस्तों 30 से 40 फीसदी उत्तर प्रदेश में है वो सिलेबस में कटौती की जानी चाहिए, अथवा जो जो पेपर पैटर्न है दोस्तों वो जो सत्र 2019-20 में था वही कुछ ढील है वो दी जानी चाहिए। विद्यार्थियों को अधिक प्रश्नों के मौके मिलने चाहिए जिससे कि वो आसानी से दोस्तों है अपने पेपर को है वो हल कर सके। और ये क्यों हो रहा है दोस्तों, क्योंकि बिना तारीख बढ़े कोई भी है जो प्रक्रिया है वो पूरी नहीं हो पा रही है, चाहे मूल्यांकन की हो, चाहे परीक्षा फॉर्म भरने की बात हो, प्रैक्टिकल एग्जामों की बात हो, सभी में दोस्तों है वो परीक्षा तिथियां बढ़ानी पड़ती है। परीक्षा तिथियां बढ़ाने में एक और दोस्तों विद्यार्थी हितों की बात की जाती है कि जो विद्यार्थी रह गए हैं उन्हें दूसरा मौका मिलेगा, और दूसरी ओर इससे दोस्तों विश्वविद्यालय को भी बड़ा राजस्व है वो प्राप्त होता है। तो दोस्तों ये बड़ी अपडेट आ रही थी उत्तर प्रदेश के रुहेलखंड विश्वविद्यालय और अन्य विश्वविद्यालयों के लिए भी यही है दोस्तों, किसी का भी अभी तक पाठ्यक्रम है वो पूरा नहीं हो पाया। आप मुझे कमेंट करके बताइए अपने विश्वविद्यालय के नाम के साथ कि कितना पाठ्यक्रम है दोस्तों जो अभी तक आपका, यानी कि चार फरवरी तक आपका इतना पाठ्यक्रम है वो पूरा कराया जा चुका है। धन्यवाद दोस्तों। विश्वविद्यालय से जुड़ी हुई कोई भी खबर, कोई भी अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे अपने चैनल Garima Bothara को। मैं हूं ऋतिक बोथरा। वीडियो अच्छा लगे तो अधिक से अधिक शेयर करें।